Hello friends, welcome back to my channel yasmeen's kitchen hub. आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी बच्चों के लंच बॉक्स के लिए क्विक एंड इजी झटपट बनने वाले हेल्दी लंच बॉक्स और Tiffin Recipe. इन्हें बनाना बहुत ही ज़्यादा आसान है, खाने में बहुत ही टेस्टी बनकर रेडी होते हैं। आप इन्हें जब बच्चों को लंच में देंगे तो बच्चे पूरा लंच फिनिश कर कर आएंगे और बच्चे आपसे हर सुबह उठकर यही पूछेंगे कि मम्मी आज आप लंच में क्या दे रही हैं। इतने ज़्यादा टेस्टी ये बनकर रेडी होते हैं और बनाना भी बेहद आसान है। चलिए देखते हैं किस तरह से हम इन मज़ेदार चार easy lunch box recipe को बनाकर रेडी करेंगे। मैं आपके साथ शेयर करूंगी सूजी का बहुत ही टेस्टी और हेल्दी नाश्ते की रेसिपी। इस नाश्ते की ख़ास बात यह है कि इसे हम बहुत ही कम ऑयल में बनाकर रेडी करेंगे। साथ ही हम इसमें बहुत सारी वेजिटेबल भी ऐड करेंगे जिससे हमारा नाश्ता और भी ज़्यादा टेस्टी बनकर रेडी होएगा। आप इसे नाश्ते में बना सकते हैं, बच्चों के लंच बॉक्स में भी आप इन्हें बनाकर दे सकते हैं। सिर्फ 10 मिनट में हमारा ये सुपर टेस्टी हेल्दी नाश्ता बनकर रेडी हो जाता है। या आप इसे वेजिटेबल पैनकेक कह लीजिए, बड़े ही मज़े का बनकर रेडी होता है। चलिए देखते हैं किस तरह से हम इस मज़ेदार नाश्ते को बनाकर रेडी करेंगे। तो इस मज़ेदार नाश्ते को बनाने के लिए मैंने यहाँ पर ले लिया है एक मिक्सिंग बाउल। इसमें हम ऐड करेंगे एक कप सूजी। मैं यहाँ पर बारीक वाली सूजी का इस्तेमाल कर रही हूँ, आप अपनी पसंद से यहाँ पर मोटी या बारीक किसी भी सूजी का इस्तेमाल कर सकते हैं। अब हम इसमें ऐड करेंगे हाफ कप दही। दही मैं यहाँ पर फ्रेश इस्तेमाल कर रही हूँ, इसके लिए आपको ज़्यादा खट्टी दही का इस्तेमाल नहीं करना है। अब हम इसमें ऐड करेंगे कुछ वेजिटेबल जो कि कुछ यूँ हैं। एक मीडियम साइज़ का बारीक कट किया हुआ टमाटर, एक मीडियम साइज़ की बारीक चॉप की हुई प्याज और दो मैं इसमें ऐड करूँगी बारीक कट की हुई हरी मिर्च। आप इसमें अपनी पसंद के कुछ और वेजिटेबल्स भी ऐड कर सकते हैं, जैसा आप चाहें तो आप इसमें शिमला मिर्च, पत्ता गोभी या गाजर भी ऐड कर सकते हैं। मैं यहाँ पर सिर्फ इन्हीं वेजिटेबल का इस्तेमाल कर रही हूँ। अब इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसमें हम ऐड करेंगे थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया। हरा धनिया ऐड करने से नाश्ते में हमारे बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। अब हम इसमें ऐड करेंगे कुछ स्पाइसेस जो कि कुछ यूँ हैं। वन टीस्पून मैं इसमें ऐड करूँगी नमक। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा ऐड कर सकते हैं। वन टीस्पून हम इसमें ऐड करेंगे चिली फ्लेक्स। अगर आपके पास चिली फ्लेक्स नहीं है तो आप इसमें लाल मिर्च पाउडर भी ऐड कर सकते हैं। हाफ टी स्पून हम इसमें ऐड करेंगे भुना हुआ ज़ीरा। नाश्ते में खट्टे टेस्ट के लिए मैं इसमें ऐड कर रही हूँ वन टीस्पून अमचूर पाउडर। अगर आपके पास अमचूर पाउडर नहीं है तो आप इसमें टू टेबल स्पून लेमन जूस भी ऐड कर सकते हैं। इन सभी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम इसमें ऐड करेंगे हाफ कप पानी। ये मेरा वही वाला कप है जिस कप से मैंने दही ली थी, तो उसी में मैंने हाफ कप पानी ले लिया है, इसलिए आपको पानी थोड़ा वाइट दिख रहा है। अब इन सभी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। एक कप सूजी के लिए हाफ कप पानी और हाफ कप दही लिया है, ये बिल्कुल परफेक्ट मेजरमेंट है। इन सभी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे हम कवर करके दस मिनट के लिए रख देंगे। अभी हम इसमें और पानी ऐड नहीं करेंगे क्योंकि इसमें हमने वेजिटेबल ऐड की है तो वो भी अपना पानी छोड़ेंगी, तो इसलिए हम इसे इसी तरह से कवर करके दस मिनट के लिए रख देंगे।
ताकि जो हमारी वेजिटेबल है वो अपना पानी छोड़ दे और सूजी हमारी अच्छे से फूल जाए। तो देखिए बैटर को हमारे रखे हुए दस मिनट हो चुके हैं। आप देख सकते हैं वेजिटेबल ने हमारी पानी छोड़ दिया है, प्यारा सा हमारा बैटर बनकर रेडी हो चुका है। अब हम इसमें एक प्यारा सा तड़का लगा लेंगे। उसके लिए मैंने यहाँ पर टू टेबल स्पून ऑयल को अच्छे से गर्म कर लिया है। अब मैं इसमें ऐड करूँगी थोड़े से मस्टर्ड सीड्स, थोड़ी सी मैं इसमें ऐड करूँगी करी पत्ता। आप जब भी ये नाश्ता बनाएं तो आप इस तरह से तड़का ज़रूर लगाएं, ये हमारे नाश्ते को एक अलग ही लेवल पर लेके जाता है। साथ ही हमारा नाश्ता एकदम क्रिस्पी बनकर रेडी होता है। तो ये देखिए तड़का ऐड करने के बाद इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इस पॉइंट पर अगर आपको आपका बैटर ज़्यादा गाढ़ा लगता है तो आप इसमें एक से दो टेबल स्पून पानी ऐड कर सकते हैं। अब हम इसमें ऐड करेंगे हाफ टी स्पून बेकिंग सोडा। ये खाने वाला सोडा है, इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। सोडा ऐड करने के बाद इसे हमें ज़्यादा फेंटना नहीं है, तुरंत ही हम इसका नाश्ता बनाना स्टार्ट कर देंगे। तो ये देखिए मैं आपको दिखाती हूँ, इस तरह का हमारा बैटर होना चाहिए, ना ही तो ज़्यादा गाढ़ा है और ना ही ज़्यादा पतला है। चलते हैं इसका नाश्ता बनाने के प्रोसेस पर। तो इस मज़ेदार नाश्ते को बनाने के लिए आप इस तरह के कोई भी छोटा पैन या कढ़ाई ले लीजिए। उसमें हम ऐड करेंगे one teaspoon oil. Oil add करने के बाद इसे हम अच्छे से ग्रीस कर देंगे और जैसे ही हमारा ऑयल गर्म होएगा तो हम इसमें ऐड कर देंगे थोड़े से मस्टर्ड सीड्स। साथ ही मैं इसमें ऐड करूँगी थोड़े से तिल और करी पत्ता। अगर आपके पास तिल या करी पत्ता नहीं है तो आप इसे सिंपली सरसों के दाने में भी बनाकर रेडी कर सकते हैं। तो देखिए सभी चीज़ों को हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब हम इसमें ऐड करेंगे टू स्पून बैटर। मैं यहाँ पर सर्विंग स्पून का इस्तेमाल कर रही हूँ। बैटर ऐड करने के बाद इसे हम इस तरह से अच्छे से फैला लेंगे। ये देखिए इस तरह से हम इसे बढ़िया से स्प्रेड कर लेंगे। आप देख सकते हैं बैटर को मैंने अच्छे से स्प्रेड कर लिया है। अब हम गैस का फ्लेम बिल्कुल लो कर देंगे और लो फ्लेम पर हम इसे कवर करके चार से पाँच मिनट के लिए पका लेंगे, जब तक कि हमारा ऊपर की जो लेयर है इसकी अच्छे से ड्राई नहीं हो जाती, प्यारी से ट्रांसपेरेंट नहीं हो जाती, तब तक हम इसे पकाएंगे। तो देखिए इसे मैंने कवर कर दिया है। गैस का फ्लेम हमें बिल्कुल लो रखना है। तो देखिए पाँच मिनट के बाद आप देख सकते हैं अच्छे से ये पक चुका है। जो इसके ऊपर की लेयर है वो अच्छे से ड्राई हो चुकी है। तो अब हम इसे पलट लेंगे। ये देखिए आप देख सकते हैं इसमें कितना प्यारा गोल्डन कलर आ चुका है। तो अब हम इसे दूसरी साइड से भी लो फ्लेम पे दो से तीन मिनट के लिए पका लेंगे। दूसरी साइड से हम इसे कवर करके नहीं पकाएंगे, इसे हम इसी तरह से खोल कर बनाएंगे। तो देखिए आप देख सकते हैं दूसरी साइड से भी हमारा नाश्ता अच्छे से सिक चुका है, बढ़िया सा हमारा नाश्ता बनकर रेडी हो चुका है। और ये देखिए आप देख सकते हैं दोनों साइड से हमारा नाश्ता कितना अच्छे से सिका है। बहुत ही बढ़िया हमारा नाश्ता बनकर रेडी हुआ है। आप इसे देखकर ही अंदाज़ा लगा सकते हैं। इसी तरह से हम अपना बचा हुआ नाश्ता भी बनाकर रेडी कर लेंगे। मैं आपको एक और बनाकर दिखाती हूँ। पैन में हम ऐड करेंगे थोड़ा सा ऑयल, इसमें हम ऐड करेंगे मस्टर्ड सीड्स और तिल। अब हम इसमें ऐड कर देंगे टू स्पून बैटर। बैटर को हम अच्छे से फैला लेंगे। तो देखिए इस तरह से स्पून की हेल्प से हम इसे अच्छे से फैला लेंगे ताकि हमारा नाश्ता बिल्कुल इक्वल बनकर रेडी होए। तो देखिए सारे बैटर को हमने अच्छे से फैला लिया है। अब के मैं इसमें थोड़े से ऊपर से भी तिल ऐड कर रही हूँ ताकि नाश्ते में हमारा अच्छा क्रंच आए। अब हम इसे कवर करके लो फ्लेम पर चार से पाँच मिनट के लिए पका लेंगे। तो देखिए चार से पाँच मिनट के बाद आप देख सकते हैं नाश्ता हमारा अच्छे से सिक चुका है। अब हम इसे पलट लेंगे और दूसरी साइड से भी हम इसे लो फ्लेम पर दो से तीन मिनट के लिए पका लेंगे।
कम ऑयल और कम समय में हमारा ये एनर्जी से भरपूर नाश्ता बनकर रेडी होता है। तो आप एक बार मेरी इस रेसिपी से इस मज़ेदार नाश्ते को ज़रूर बनाकर ट्राई करें। तो देखिए, नाश्ता हमारा बनकर रेडी हो चुका है। चलते हैं इसे सर्व करने के प्रोसेस पर। अगर आप ये बच्चों को लंच में दे रहे हैं तो आप उन्हें इस तरह से चार पीसेस में कट कर कर दें। इस पॉइंट पर मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक और एक प्यारा सा कमेंट ज़रूर क्या कीजिए, वो आपकी तरफ से इनाम होता है हमारे लिए। कम मेहनत और कम खर्च में हमारा सुपर टेस्टी हेल्दी नाश्ता बनकर रेडी हो चुका है। अगर आप इसे नाश्ते में खाएंगे तो आप पूरे दिन एनर्जी से भरपूर रहेंगे। तो आप एक बार मेरी इस रेसिपी से इस मज़ेदार नाश्ते को ज़रूर बनाकर ट्राई करें। खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और चटपटा हमारा नाश्ता बनकर रेडी होता है। इस पॉइंट पर मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। साथ ही साथ बेल आइकन को ऑल पर ज़रूर प्रेस करें ताकि मेरी आने वाली कोई भी नई रेसिपी मिस ना कर सके। yasmeen's kitchen hub आज मैं आपके साथ शेयर करूँगी सुबह की भाग दौड़ में झटपट बनने वाले सुपर टेस्टी नाश्ते की रेसिपी, या आप इसे पैनकेक कह लीजिए, बड़े ही मज़े का बनकर रेडी होता है। इसे बनाना बेहद आसान है और खाने में तो बहुत ही ज़्यादा लाजवाब होता है। आप इसे नाश्ते में बना सकते हैं, बच्चों के लंच बॉक्स में भी आप इसे बनाकर दे सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी ये बनकर रेडी होता है। बिल्कुल न्यू रेसिपी है। चलिए देखते हैं किस तरह से हम इस मज़ेदार नाश्ते को बनाकर रेडी करेंगे। तो इस मज़ेदार नाश्ते को बनाने के लिए मैंने यहाँ पर ले लिया है एक मिक्सिंग बाउल। इसमें हम ऐड करेंगे एक कप सूजी। मैं यहाँ पर बारीक वाली सूजी का इस्तेमाल कर रही हूँ। अगर आपके पास मोटी वाली सूजी है तो आप उसे ग्राइंडर जार में ऐड कर कर पीस लीजिए, तब आप उसका इस्तेमाल कर लीजिए। अब मैंने इसमें ऐड की है हाफ कप दही। दही आपको यहाँ पर नॉर्मल ऐड करनी है, ना ही तो आपकी दही ज़्यादा खट्टी होनी चाहिए और ना ही ज़्यादा मीठी। साथ ही मैंने इसमें हाफ कप पानी भी ऐड किया है। एक कप सूजी, हाफ कप दही और हाफ कप ही हमें इसमें पानी ऐड करना है। इन सभी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ध्यान रहे मिक्स में हमारी कोई भी गुठली ना रहे। तो देखिए सभी चीज़ों को हमने अच्छे से मिक्स कर लिया। आप देख सकते हैं कितना प्यारा सा इसका बैटर बनकर रेडी हो चुका है। इसे हम कवर करके 10 से 15 मिनट के लिए रख देंगे। तब तक हम अपनी दूसरी तैयारी कर लेते हैं। यहाँ पर मैंने ले लिया है एक पैन। इसमें हम ऐड करेंगे three tablespoon cooking oil. Oil हमारा गर्म हो चुका है। अब मैं इसमें ऐड करूँगी half teaspoon mustard seeds यानी सरसों। वन टीस्पून मैं इसमें ऐड करूँगी ज़ीरा। इसे हम हल्का सा फ्राई कर लेंगे। अब हम इसमें ऐड करेंगे कुछ सब्जियां जो मैंने काट कर रखी थी। तीन से चार मैं इसमें ऐड करूंगी बारीक कट की हुई हरी मिर्च, एक मीडियम साइज़ की बारीक कट की हुई प्याज। इन्हें हम मीडियम फ्लेम पे दो से तीन मिनट के लिए अच्छे से फ्राई कर लेंगे। मैंने इसमें करी पत्ता भी ऐड किया है, वो वीडियो मेरी स्किप हो गई है तो इसलिए मैं आपको बता रही हूँ कि अगर आपके पास करी पत्ता है तो आप इसमें ज़ीरा और राई के साथ में करी पत्ता भी ऐड कर दीजिए। तो देखिए प्याज को हमने अच्छे से फ्राई कर लिया है दो से तीन मिनट के लिए। अब हम इसमें ऐड कर देंगे दो मीडियम साइज़ के उबले हुए आलू। आलू को मैंने मोटा मोटा क्रश कर लिया था, वो ऐड कर रही हूँ। आलू को हम मीडियम टू हाई फ्लेम पे एक से दो मिनट के लिए अच्छे से फ्राई कर लेंगे। तो आलू को हम इस तरह से स्पून की हेल्प से मैश करते हुए फ्राई करेंगे ताकि आलू हमारे अच्छे से मैश हो जाएँ।
तो देखिए आलू को हमने अच्छे से फ्राई कर लिया है। अब हम इसमें ऐड करेंगे हाफ टी स्पून नमक, वन फोर टी स्पून हम इसमें ऐड करेंगे हल्दी पाउडर, वन टीस्पून अमचूर पाउडर। बस हम इनमें इन्हीं पाउडर मसालों का इस्तेमाल करेंगे और इसे हम अच्छे से फ्राई कर लेंगे। अगर आपके पास अमचूर पाउडर नहीं है तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। इसे हम बढ़िया से फ्राई कर लेंगे। जैसे हम आलू पराठा या मसाला डोसा के लिए आलू का मसाला बनाते हैं, इसी तरह का हमें इसे बनाकर रेडी करना है। थोड़ा सा मैंने इसमें ऐड किया है बारीक कटा हुआ हरा धनिया। तो ये देखिए आलू का मसाला हमारा बनकर रेडी हो चुका है। अब हम गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और इसे हम ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। यहाँ पर हमारी सूजी को रखे हुए 10 से 15 मिनट हो चुके हैं। आप देख सकते हैं सूजी हमारी कितना अच्छे से फूल गई है, इसने सभी पानी एब्जॉर्ब कर लिया है। अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। बैटर मुझे अभी गाढ़ा लग रहा है तो मैं इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी ऐड करूँगी। मैं इसमें अभी हाफ कप पानी और ऐड करूँगी। तो ये देखिए पानी ऐड करने के बाद इसका हमने प्यारा सा बैटर बनाकर रेडी कर लिया है। अब हम इसमें ऐड करेंगे हाफ टी स्पून हम इसमें ऐड करेंगे नमक। नमक आप इसमें ध्यान से ऐड करें क्योंकि हमने इस आलू मसाले में भी नमक ऐड किया है। हाफ टी स्पून ही हम इसमें ऐड करेंगे बेकिंग सोडा, जिसे हम खाने वाला सोडा भी कहते हैं। तो देखिए सभी चीज़ें ऐड करने के बाद इसे हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है। आप देख सकते हैं प्यारा सा हमारा बैटर बनकर रेडी हो चुका है। बेकिंग सोडा और नमक ऐड करने के बाद हम बैटर को ज़्यादा टाइम के लिए नहीं रखेंगे, फ़ौरन ही हम इसका पैनकेक बनाना स्टार्ट कर देंगे। तो कोई भी इस तरह का पैन या तवा ले लीजिए, उस पर हम ऐड करेंगे one tablespoon cooking oil. Oil को हम अच्छे से इस पर स्प्रेड कर देंगे। अब हम इस पर ऐड करेंगे वन स्पून बैटर। मैं यहाँ पर सर्विंग स्पून का इस्तेमाल कर रही हूँ। बैटर ऐड करने के बाद अब हम इसके ऊपर ऐड करेंगे आलू का मसाला। तो आलू के मसाले की हम इस तरह से टिक्की बनाकर रेडी कर लेंगे और टिक्की को हम ऐड कर देंगे बैटर के ऊपर। ये देखिए इस तरह से ऐड करने के बाद इसे हम हल्का सा प्रेस कर लेंगे। बहुत ज़्यादा ज़ोर से हमें इसे प्रेस नहीं करना है। अब हम इस पर देखिए इस तरह से स्पून की हेल्प से थोड़ा सा बैटर लगाकर इसे ऊपर से कवर कर देंगे। ध्यान रहे हमें इसकी ज़्यादा मोटी लेयर नहीं बनानी है। तो ये देखिए आलू मसाले को हमने अच्छे से कवर कर दिया है। आप देख सकते हैं हमारा पैनकेक देखने में कितना प्यारा लग रहा है। अब इसे हम दो से तीन मिनट के लिए लो फ्लेम पर पका लेंगे। आप चाहें तो आप इसे कवर करके पका लीजिए, नहीं तो आप इसे इसी तरह से खोल कर भी बना सकते हैं। तो देखिए दो से तीन मिनट के बाद पैनकेक हमारा एक साइड से अच्छे से सिक चुका है। अब हम इसे पलट लेंगे और दूसरी और दूसरी साइड से हम इसे हल्का सा प्रेस करके लो फ्लेम पे दो से तीन मिनट के लिए और पका लेंगे। साइडों में हम इसमें थोड़ा सा ऑयल ऐड कर देंगे। सूजी को हमने पहले दही में अच्छे से भिगो दिया था, उसके बाद हमने इसमें बेकिंग सोडा ऐड किया है। तो सूजी हमारी तवे पे जाते ही एकदम से पक जाएगी, इसके कच्चा रहने की गुंजाइश बिल्कुल नहीं है। तो देखिए दूसरे साइड से भी मैंने इसे अच्छे से पका लिया है। आप देख सकते हैं हमारे पैन केक में दोनों साइड से प्यारा सा गोल्डन कलर आ चुका है। पैन केक हमारा रेडी हो चुका है। अब इसे हम निकाल लेंगे। आप आप देख सकते हैं देखने में कितना प्यारा हमारा पैनकेक लग रहा है। इसी तरह से हम अपने बचे हुए पैनकेक भी बनाकर रेडी कर लेंगे। पैन में हम ऐड करेंगे one tablespoon cooking oil.
और इस पर हम ऐड कर देंगे वन स्पून सूजी का बैटर। ध्यान रहे गैस का फ्लेम हमें बिल्कुल लो रखना है। अब हम इस पर ऐड कर देंगे आलू मसाले की टिक्की बनाकर। तो देखिए आलू मसाले की मैंने पहले ही टिक्की बनाकर रेडी कर ली थी, वो ऐड कर दी है। अब हम इसके ऊपर ऐड करेंगे सूजी का बैटर और इसे हम अच्छे से कवर कर देंगे। ज़्यादा मोटी लेयर हमें इसकी नहीं बनानी है। अगर आपका पैन ज़्यादा बड़ा है तो आप एक टाइम में दो पैन केक भी बनाकर रेडी कर सकते हैं। और अगर आप ये बच्चों के लिए बना रहे हैं तो आप थोड़े छोटे पैन केक भी बना सकते हैं। तो देखिए बैटर से हमने आलू मसाले को अच्छे से कवर कर दिया है। अब इसे हम लो फ्लेम पे दो से तीन मिनट के लिए अच्छे से पका लेंगे। तो देखिए दो से तीन मिनट के बाद पैनकेक हमारे एक साइड से अच्छे से पक चुका है। अब हम इसे पलट लेंगे। यहाँ पर मैंने इसे ज़्यादा ज़ोर से पलट दिया था, तो आप जब इसे पलटे तो आप पैन को हल्का सा आड़ा कर लीजिए ताकि ये इजीली पलटा जाए। अब मैंने इस पर हल्का सा ऑयल लगा लिया है और इसे हम इस तरह से हल्के से हिला देंगे ताकि इसकी सभी साइडों में अच्छे से ऑयल लग जाए। तो दूसरी साइड से भी हमने पैनकेक को लो फ्लेम पर दो से तीन मिनट के लिए अच्छे से सेक लिया है। प्यारा सा हमारा पैनकेक बनकर रेडी हो चुका है। सभी पैनकेक हमने इसी तरह से बनाकर रेडी कर लिए हैं। ये देखिए जब आप इसे सर्व करें तो आप इसे इस तरह से बीच में से दो पीसेस में कट कर लीजिए, तब आप इसे सर्व कीजिए ताकि पैनकेक हमारा देखने में और भी ज़्यादा प्यारा लगे। आप देख सकते हैं कितना प्यारा हमारा पैनकेक लग रहा है। आप एक बार मेरी इस रेसिपी से इस मज़ेदार पैनकेक को ज़रूर बनाकर ट्राई करें। इस पॉइंट पर अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लग रही है तो वीडियो को लाइक और एक प्यारा सा कमेंट ज़रूर किया कीजिए, वो आपकी तरफ से इनाम होता है हमारे लिए। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ बेल आइकन को ऑल पर ज़रूर प्रेस करें ताकि आप मेरी आने वाली कोई भी नई रेसिपी मिस ना कर सकें। तो रेडी है हमारा कम ऑयल और कम मेहनत में बनने वाला सुपर टेस्टी नाश्ता। आप एक बार मेरी इस रेसिपी से इस मज़ेदार नाश्ते को ज़रूर बनाकर ट्राई करें, या आपके घर में आपके बच्चों से लेकर बड़ों तक सभी को बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। जो भी इसे खाएगा वो आपकी तारीफ़ ज़रूर करेगा, इतने ज़्यादा टेस्टी हमारा पैनकेक बनकर रेडी होता है। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई है तो फैमिली और फ्रेंड के साथ ज़रूर शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। Hello friends, welcome back to my channel yasmeen's kitchen hub. आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी एक अंडे और आलू से बनने वाले सुपर टेस्टी स्नैक्स की रेसिपी। आप इसे स्नैक्स में भी बना सकते हैं, बच्चों के लंच बॉक्स में भी आप इसे बनाकर दे सकते हैं। बड़े ही मज़े के बनकर रेडी होता है और बनाने का तरीका भी बिल्कुल आसान है। पाँच मिनट में आपका ये मज़ेदार स्नैक्स बनकर रेडी हो जाएगा। चलिए देखते हैं किस तरह से हम इस मज़ेदार से स्नैक्स को बनाकर रेडी करेंगे। इस मज़ेदार स्नैक्स को बनाने के लिए मैंने यहाँ पर चार आलू ले लिए हैं। आलू को मैंने पहले से ही छील कर रेडी कर लिया था। इसी के साथ में मैंने यहाँ पर एक अंडा लिया है। चार आलू के लिए एक अंडा इनफ है। अंडे को हम रख देंगे साइड में और आलू की हम कटिंग कर लेंगे। एक आलू को हम चार से पाँच पीसेस में इस तरह से कट कर लेंगे। ये देखिए इस तरह से हमें इसके आप देख सकते हैं कितने मोटा हमें आलू को रखना है। इस तरह से हमें इसकी कटिंग करनी है। यहाँ पर हमें आलू की कटिंग कैसे करनी है, जैसे हम फ्रेंच फ्राइज़ के लिए आलू कट करते हैं सेम इसी तरह से हमें आलू की कटिंग कर कर रेडी करनी है। मैं आपको दिखाती हूँ कितनी मोटी आपको आलू की कटिंग करनी है। ये देखिए, इतनी मोटे हमें आलू कट कर कर रेडी करना है। इससे ज़्यादा मोटे हमें आलू कट नहीं करने हैं। अगर आपका आलू मोटे कट गए तो आपका स्नैक्स अच्छा नहीं बनेगा, अंदर तक उसमें फ्लेवर नहीं जाएगा। सभी आलू की हमने कटिंग कर कर रेडी कर ली है। आप देख सकते हैं सभी आलू की हमने सेम तरह से कटिंग कर कर रेडी कर ली है। अब हम आलू को चार से पाँच मरतबा अच्छे से वॉश कर लेंगे और इसे हम दो से तीन मिनट के लिए स्ट्रेनर में रख देंगे। ये देखिए आलू को मैंने चार से पाँच मरतबा अच्छे से वॉश कर लिया था। वॉश करने के बाद मैंने इसे पाँच मिनट के लिए स्ट्रेनर में रख दिया था ताकि इसका सभी एक्स्ट्रा पानी ड्राई हो जाए। अब हम इसमें ऐड करेंगे कुछ स्पाइसेस जो कि कुछ यूँ हैं। हाफ टेबल स्पून हम इसमें ऐड करेंगे चिल्ली फ्लेक्स। अगर आपके पास चिल्ली फ्लेक्स नहीं है तो आप इसमें लाल मिर्च पाउडर भी ऐड कर सकते हैं। इसी के साथ में हम इसमें ऐड करेंगे हाफ टेबल स्पून नमक। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। वन फोर टी स्पून ऐड करेंगे गरम मसाला। स्नैक्स को सुपर टेस्टी बनाने के लिए हम इसमें ऐड करेंगे हाफ टेबल स्पून चाट मसाला। चाट मसाला ऐड करने से आपके स्नैक्स में बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। स्नैक्स में प्यारे से लुक और खुशबू के लिए हम इसमें ऐड करेंगे बारीक कटा हुआ हरा धनिया। इसी के साथ में हम इसमें ऐड करेंगे एक अंडा। अंडे के साथ ही हम इसमें ऐड करेंगे फोर टेबल स्पून मैदा। बस हम इनमें इन्हीं चीज़ों का इस्तेमाल करेंगे। इसमें हमें कोई अलग से मिर्च मसाला ऐड नहीं करना और ना ही हमें इसमें पानी ऐड करना है। फोर टेबल स्पून मैदा हमने ऐड कर ली है। सभी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। सभी चीज़ों को हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है। सभी आलू पर हमारे अच्छे से मसाले और मैदा कोट हो चुकी है। इस पॉइंट पर अगर आपको लगता है कि आपका मिक्स थोड़ा पतला है, सभी आलू पर अच्छे से मैदा कोट नहीं हुआ है, तो आप इसमें वन टेबल स्पून मैदा और ऐड कर सकते हैं। चलते हैं ना फ्राई करने के प्रोसेस पर। यहाँ पर मैंने ऑयल को पहले से ही गर्म करने के लिए रख दिया था। अब हम इसमें ऐड करेंगे आलू। एक एक आलू उठाएंगे हम इस तरह से और सभी आलू को हम ऐड कर देंगे ऑयल में। सभी आलू हमने ऑयल में ऐड कर दिए हैं। आलू ऑयल में ऐड करने के बाद इन्हें हम एक मिनट के लिए बिल्कुल भी टच नहीं करेंगे। एक मिनट के बाद हम आलू को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इन्हें इस तरह से पलटते हुए दोनों साइड से अच्छा गोल्डन कलर आने तक फ्राई कर लेंगे। इस पॉइंट पर मैंने गैस का फ्लेम मीडियम टू हाई किया हुआ है। मीडियम टू हाई फ्लेम पर इन्हें हमें दो से तीन मिनट के लिए फ्राई करना है। ये देखिए, दो से तीन मिनट के बाद मज़ेदार स्नैक्स हमारे बनकर रेडी हो चुके हैं। आप देख सकते हैं कितना प्यारा गोल्डन कलर आ चुका है इनमें। सभी स्नैक्स को हमने इसी तरह से फ्राई कर कर रेडी कर लिया है। आप देख सकते हैं कितने प्यारे हमारे स्नैक्स बनकर रेडी हुए हैं। आप एक बार मेरी इस रेसिपी से इस मज़ेदार से स्नैक्स को ज़रूर बनाकर ट्राई करें। ये बच्चों से लेकर बड़ों तक सभी को बहुत ज़्यादा पसंद आएंगे। इस पॉइंट पर अगर आपको मेरी वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और प्यारा सा कमेंट ज़रूर क्या कीजिए, वो आपकी तरफ से इनाम होता है हमारे लिए।
कम मेहनत और कम बजट में हमारा मज़ेदार चटपटा मसालेदार स्नैक्स बनकर रेडी हो चुका है। आप इसे जब एक बार बनाएंगे तो ये बच्चे और बड़े आपसे बार बार इसी को बनवाने की फरमाइश करेंगे। इतना ज़्यादा टेस्टी हमारा स्नैक्स बनकर रेडी होता है। वीडियो अच्छी लगी हो तो फैमिली और फ्रेंड के साथ ज़रूर शेयर करें। आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी यूनिक स्टाइल पटाटो स्नैक्स बनाने की रेसिपी। इस स्नैक्स को हमने आलू और ब्रेड से बनाकर रेडी किया है। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और यूनिक हमारा स्नैक्स बनकर रेडी हुआ है। आप इसे जब बनाएंगे तो ये बच्चों से लेकर बड़ों तक सभी को बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। चलिए देखते हैं किस तरह से हमने इस मज़ेदार से स्नैक्स को बनाकर रेडी किया है। उससे पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि आप मेरी आने वाली कोई भी लेटेस्ट रेसिपी मिस ना कर सकें। स्नैक्स बनाने के लिए हमने यहाँ पर दो मीडियम साइज़ के आलू ले लिए हैं। आलूओं को हमने छील कर अच्छे से वॉश कर लिया है। अब हम इसकी कटिंग करेंगे। जैसे हम फ्रेंच फ्राइज़ की कटिंग करते हैं ना, इस तरह से हमें इसकी कटिंग कर कर रेडी करना है। ये देखिए, इस तरह से हमें इनकी कटिंग करनी है। ये देखिए कितने प्यारा सा हमारा फ्रेंच फ्राइज़ बनकर रेडी हो चुका है। सभी आलूओं की हम इसी तरह से कटिंग कर कर रेडी कर लेंगे। आलूओं की हमारी कटिंग हो चुकी है। अब हम इन्हें एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लेंगे और इसे दो से तीन मरतबा अच्छे से वॉश कर लेंगे। पैन में हमने ले लिया है पानी। अब हम इसमें ऐड करेंगे हाफ टेबल स्पून नमक। इसी के साथ हम इसमें ऐड कर देंगे जो आलू हमने कटिंग कर कर रेडी किए हैं वो ऐड कर देंगे और इसे हम दो से तीन मिनट के लिए कुक कर लेंगे। दो से तीन मिनट के बाद आलू हमारे फिफ्टी परसेंट कुक हो चुके हैं। अब इसे हम एक प्लेट में निकाल लेंगे। यहाँ पर हमने ले लिया है एक टिश्यू। टिश्यू पर हम ऐड कर देंगे जो आलू हमने बॉईल कर कर रेडी किए हैं वो ऐड कर देंगे। अब हम किचन टॉवल या टिश्यू की हेल्प से आलूओं को ड्राई कर लेंगे। आलू हमारे अच्छे से ड्राई हो चुके हैं। अब हम इन्हें एक मिक्सिंग बाउल में ट्रांसफ़र कर लेंगे। सभी आलू हमने मिक्सिंग बाउल में ऐड कर दिए हैं। अब हम इसमें ऐड करेंगे वन टेबल स्पून कॉर्नफ्लोर। मैं यहाँ पर कॉर्नफ्लोर का इस्तेमाल कर रही हूँ। अगर आप चाहें तो आप यहाँ पर मैदा का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इस पॉइंट पर हम इसमें ऐड करेंगे कुछ spices, half teaspoon chilli flakes, थोड़ा सा इसमें हम ऐड करेंगे नमक। नमक हमने क्योंकि बॉईल करते हुए ऐड किया था। अब हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ी सी लाल मिर्च पाउडर। सभी को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए, इस तरह से हमें इसे मिक्स करना है। ऐसे मिक्स करने से हमारे आलूओं पे कॉर्नफ्लोर की अच्छी सी कोटिंग हो जाएगी। आलू हमारे रेडी हो चुके हैं, इन्हें हम रख देंगे साइड में। और यहाँ पर हमने ले लिए हैं तीन ब्रेड के स्लाइस। इसकी हम कॉर्नर्स कट कर लेंगे। मैं यहाँ पर कम क्वांटिटी में स्नैक्स बना रही हूँ, इसलिए मैं यहाँ पर तीन ब्रेड का इस्तेमाल कर रही हूँ। अगर आप ज़्यादा स्नैक्स बना रहे हैं तो आप ज़्यादा ब्रेड का इस्तेमाल कर सकते हैं। यहाँ पर हमने ले लिया है एक ब्रेड और इसे हम रोलिंग पिन की हेल्प से फ्लैट कर लेंगे।
इस तरह से हमें इसे बिल्कुल अच्छे से फ्लैट कर लेना है ताकि जब हम इसका रोल बनाएं तो इसका इजीली रोल बन जाए। ये देखिए ब्रेड हमारा अच्छे से फ्लैट हो चुका है। बचे हुए ब्रेड भी हम इसी तरह से बनाकर रेडी कर लेंगे। सभी ब्रेड हमारे रेडी हो चुके हैं। यहाँ पर हमने ले लिया है वन टेबल स्पून मैदा। इसमें हम थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करते हुए इसका बैटर बनाकर रेडी कर लेंगे। और ये देखिए बैटर हमारा बनकर रेडी हो चुका है। आप देख सकते हैं कितना प्यारा सा हमारा बैटर बनकर रेडी हो चुका है। इसे हम रख देंगे साइड में। अब हम ले लेंगे एक ब्रेड जो हमने फ्लैट कर कर रेडी किए थे और उसकी हम इस तरह से कटिंग कर लेंगे। स्नैक्स बनाने के लिए हमने यहाँ पर तीन ब्रेड का इस्तेमाल किया है और तीन ब्रेड में हमारे छः स्नैक्स बनकर रेडी हो जाएंगे। अब हम इस एक ब्रेड पर ऐड करेंगे चार आलू, जो हमने आलू बनाकर रेडी किए थे वो ऐड कर देंगे। ब्रेड को फोल्ड करने के लिए हम यहाँ पर थोड़ा सा मैदा लगा लेंगे। जो हमने मैदा का बैटर बनाकर रेडी किया था वो इस तरह से हम ब्रेड की साइड में लगा लेंगे। अब हम इसको रोल करते हुए इसका स्नैक्स बनाकर रेडी करेंगे। ये देखिए इस तरह से हमें इसे रोल करना है। स्नैक्स हमारा बनकर रेडी हो चुका है। कितना प्यारा हमारा स्नैक्स बनकर रेडी हुआ है। बचे हुए स्नैक्स भी हम इसी तरह से बनाकर रेडी कर लेंगे। ये देखिए सभी स्नैक्स हमारे बनकर रेडी हो चुके हैं। आप देख सकते हैं कितने प्यारे हमारे स्नैक्स बनकर रेडी हुए हैं। चलते हैं ना फ्राई करने के प्रोसेस पर। पैन में हमने ऑयल को गर्म कर लिया है। अब हम इसमें ऐड कर देंगे जो हमने स्नैक्स बनाकर रेडी किए थे वो ऐड कर देंगे और इसे हम स्नैक्स को हम हाई फ्लेम पे अच्छा गोल्डन कलर आने तक फ्राई करेंगे। यहाँ पर आपको एक ख़ास बात का ख्याल रखना है कि आपको गैस का फ्लेम मीडियम नहीं करना है। इसे हम हाई फ्लेम पे ही फ्राई करेंगे। आप देख सकते हैं स्नैक्स में हमारा अच्छा प्यारा गोल्डन कलर आ चुका है। अब हम इन्हें एक प्लेट में निकाल लेंगे। इस पॉइंट पर अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और कमेंट भी क्या कीजिए ताकि आपकी कमेंट पढ़कर हमें अच्छा लगे। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि आप मेरी आने वाली कोई भी न्यू लेटेस्ट रेसिपी मिस ना कर सकें। डिफरेंट और यूनिक स्टाइल स्नैक्स बनकर रेडी हो चुके हैं। आप देख सकते हैं कितने प्यारे हमारे स्नैक्स बनकर रेडी हुए हैं। खाने में इतने ज़्यादा टेस्टी हमारे स्नैक्स हैं कि आप इसे खाने से खुद को नहीं रोक पाएंगे। आप एक बार इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें और मुझे कमेंट कर कर लाजमी बताइए कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।